नमस्कार दोस्तों, मैं प्रीति शर्मा, the fact eye में आपका स्वागत है। एक पब्लिक के दिमाग में, लोगों के दिमाग में बहुत बड़ा हौवा जो बना हुआ है गुफा को लेकर, अगर बना हुआ है, अगर आप वहां पर गई हैं तो बताइए असली सच क्या है गुफा का, गुफा क्या है?
मैं बताती हूँ मैम, गुफा नाम गुफा है, लेकिन वो एक आम जैसे घर होता वैसे ही है। हम एक बार नहीं सैकड़ों बार गए हुए हैं, और मैं ही नहीं बहुत गए हुए ऐसे। तो जो रिजोर्ट का रास्ता है उसको गुफा बता दिया, उसको सुरंग बता दिया, जबकि हम रिजोर्ट में भी कम से कम भी 10-15 बार गए हुए हैं, गुफा में हम सैकड़ों बार गए हुए हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। वहां पे हजारों संगत जाती थी, हजारों सेवादार जाते थे, वहां पे मीटिंग होती थी, मानवता भलाई के कामों की डिस्कस होती थी। वहां ऐसा कोई ऐसा नहीं था गलत प्लानिंग करना, ऐसा कुछ भी नहीं था। ये तो सारा का सारा उल्ट दिखाया गया है, सारा ही उल्ट दिखाया गया है, कुछ वास्तव में कुछ है और ऐसे लगा के गलत दिखाया गया है जो कि शरेआम गलत है। हमें विश्वास है मालिक पे कि जरूर एक दिन सच आएगा सामने, जो कि सारी दुनिया को पता चलेगा।
जी, जिसको आप तेरावास बोलते हैं, पहले गुफा कहा जाता था, मतलब आंगन है वो एक, जो कितनी बार आप वहां पे गए हो?
हाँ जी, हाँ जी, वो एक आंगन है, वो एक आंगन है मैम। वो तो जैसे महीने बाद जैसे बुलाते हैं गुरुजी सेवादारों को, तो मैं तो 30 सालों से जुड़ी हुई, तो पता नहीं कितनी बारी गई हुई हूँ, सैकड़ों बारी गई हुई मैं तो। वो तो एक आंगन है, अंदर कच्चा घर है, उसमें भी हम गए हुए हैं, आंगन में भी गए हुए हैं, वहां पे ऐसा कुछ नहीं है।
जी जी, ये है गुफा की सच्चाई जो हम उन लोगों की जुबानी आपको दिखा रहे हैं जो लगातार 30 सालों से जो जिसको गुफा बोला गया, जिसको एक बहुत बड़ा आपको एक दिखाया गया लगातार चैनलों पे भी, ये है बाबा जी की गुफा। उस गुफा का जो एक खुला आंगन है जहां पे गुरुजी समाज के कार्यों के लिए लोगों को प्रेरित करते थे, उनको प्रोत्साहित करते थे, उन लोगों को आगे बढ़ने की शिक्षा देते थे। वो लोग आपको क्या बता रहे हैं कि किस तरह से गुरुजी उनको क्या बताते थे और आपको क्या परोसा गया, क्यों, ये सवाल जरूर आप सोचिएगा और कमेंट बॉक्स में भी डालिएगा। और आप समाज के लिए क्या लगता है आपको गुरुजी ने, मतलब इतना कुछ आप कह रहे हैं, उनके उल्ट वो लोग हैं जो समाज के विरोधी हैं, तो समाज के लिए क्या काम किया है और उन्होंने जो आज आपकी उनकी कमी फील हो रही है आप?
हमारे सतगुरु ने नशे छुड़ाए, और जो अनाथ लड़कियां जिनको जैसे जन्म पैदा करती जैसे कूड़े के ढेर में डाल दिया जाता था, उनको सतगुरु जी ने उठाया, उनके लिए स्कूल बनाया, कॉलेज बनाया, शाही बेटियां बसेरा बनाया। जो विधवा औरतें विधवा हो जाती छोटी उम्र में, उनकी शादियां करवाते हैं। जो गरीब है उनके मकान बना के देते हैं, और खून दान करवाते हैं, किडनी दान करवाते हैं, मरणोपरांत शरीर दान करवाते हैं। तो बेटियों को जैसे कुल का क्राउन है वंश चलवाया, मरणोपरांत जैसे कंधा बेटे ही देते थे आज से पहले, ये सदगुरु ने रिवाज चलाया, बेटियों को बराबर का दर्जा किया, ऊपर उठाया, तो बहुत एक बराबर का दर्जा दिया, बल्कि लड़कों से भी ऊंचा दर्जा दिया सतगुरु ने, और उन्हीं के खिलाफ ऐसे ऐसे इल्जाम लगा दिए जो कि बिल्कुल गलत है।
जी, आज कितनी जरूरत है उनकी समाज को?
समाज को आज मैम ऐसा अगर उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, अगर ये समाज, अगर बाबा जी को नहीं लाया गया, नहीं आए वो बाहर नहीं लाया गया, तो ये समाज जो है नशों में गर्त हो जाएगा, बुराई की दलदल में फंस जाएगा, क्योंकि इस समाज में कोई नहीं है रोकने वाला। जो बाबा जी नशों से बचाते थे, बुराइयों से बचाते थे, भ्रष्टाचार से बचाते थे, गंदगी से बचाते थे, वो सारी बुराइयां दोबारा से फैल चुकी हैं। तो दोबारा से समाज जो है बुराई की तरफ जा रहा है, गंदगी की तरफ जा रहा है, एक नीचे जा रहा है जी। समाज को आज बहुत ज्यादा जरूरत है बाबा जी को, तो यही अपील है कि बाबा जी जरूर जल्दी से जल्दी आने चाहिए बाहर।
जी, एक और सवाल मेरे दिमाग में आ रहा है जो काफी चला था डेरा के बारे में या गुरुजी के बारे में, नरकंकाल।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
आपने भी सुना होगा, न्यूज चैनल्स पे बहुत आया था भी, डेरा सच्चा सौदा में नरकंकाल मिले हैं, क्या है वो?
हाँ जी, हाँ जी मैम, वो कुछ नहीं है, शरेआम सत्संग में जो है गुरुजी ने बोला था कि बेटा जैसे अस्थियां आप प्रवाह कर देते हैं पानी में और वो प्रदूषण फैलाती हैं, तो इस करके बाबा जी ने बोला था भी अपनी अस्थियां अगर आप पौधा लगाएं उसके ऊपर तो एक अच्छी हवा, अच्छा सब कुछ मिलेगा। और ये अब साइंटिस्ट भी मानने लगे कि आप पौधा लगा सकते हैं, उसका बहुत ज्यादा बेनिफिट है। तो ये तो पौधा लगाते हैं और ऐसा कुछ भी नहीं नरकंकाल, वो सारा गलत दिखाया गया है।
लास्ट में आप दुनिया को क्या बताओगे, डेरा सच्चा सौदा क्या है, गुरुजी क्या है? क्योंकि उन्होंने जो देखा है वो न्यूज वगैरह से देखा है, या उनके पास जो बात पहुंची है वो सूत्रों के हवाले से, चैनलों से पहुंची है। आप अपनी वीडियो के द्वारा क्या मैसेज दोगे लोगों को?
मैं लास्ट में यही बताना चाहूंगी कि डेरा सच्चा सौदा खुली किताब है, वहां पे सिर्फ और सिर्फ ऊंची सूची शिक्षा दी जाती है, मानवता भलाई के काम सिखाए जाते हैं। जहां भी कोई प्राकृतिक आपदा आ जाती है, कोई पहुंचे ना पहुंचे, डेरा सच्चा सौदा के जो है फोर्स, शासनाम जी ग्रीन वेलफेयर फोर्स, बिना किसी पैसे के, बिना किसी लालच के, बगैर अपनी जान की परवाह किए और वहां पे पहुंच जाते हैं। ऐसा जज्बा जो सतगुरु ने भरा है, जो ऊंची सूची शिक्षा सतगुरु ने दी है, वो शायद कहीं नहीं मिलेगी आपको। वो जज्बा डेरे सच्चे सौदे के मुरीदों में है, उनके सेवादारों में है। अगर वहां सच्चे सौदे से कोई जुड़ेगा तो उनमें ये जज्बा आएगा, क्योंकि हमारे सतगुरु की सीख ही इतनी ऊंची सूची है। तो मैं तो ये करना चाहूंगी कि आओ डेरा सच्चा सौदा देखो, खुली किताब है, आपको पता चल जाएगा सच्चाई का। लोगों की बातों में क्यों सुनते हो, सुनी सुनाई बातों में क्यों विश्वास करते हो, खुद अपनी आंखों से आके देखो तो पता चलेगा। यही कहना।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। ये है रियल फैक्ट डेरा सच्चा सौदा का, Saint Dr. Gurmeet Ram Rahim Singh Ji Insan का, जो लगातार हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि रियल फैक्ट क्या है, कौन लोग हैं जो समाज के काम करने वालों को रोक रहे हैं, कौन लोग हैं जो समाज के काम को अच्छे रास्ते पे चलते को झूठा बदनाम किया जा रहा है। ये आप लोग सोचिए क्यों ऐसा किया जा रहा है। समाज सुधारक लोगों को समाज सुधार के कामों से रोका जा रहा है और समाज सुधारने वाले काम को ही बदनाम किया जा रहा है। जो बाबा राम रहीम जी ने वेश्या को बेटी बनाया उसी नाम पर बदनाम किया गया। जो बाबा राम रहीम जी ने वातावरण को शुद्ध करने के लिए एक नरकंकाल जिसको बता दिया गया, जो उन्होंने एक मुहिम चलाई कि अस्थियों को के ऊपर पेड़ लगाया जाए, उसको नरकंकाल बता दिया। क्यों ऐसा हो रहा है? सोचिएगा जरूर और अपनी राय जरूर डालिए कमेंट बॉक्स में। देखते रहिए, जुड़े रहिए the fact आई के साथ। धन्यवाद। और सच का साथ देने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।